अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome X P academy dot com, जहां पर आप step by steps C S S Urdu जुबान में सीख रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, C S S के अंदर मैं आपको बॉक्स मॉडलिंग बताने जा रहा हूं, यानी कि हम लोग जो पिछले दो लेसन लेकर आए हैं बॉक्स मॉडलिंग के ऊपर ही थे। इस लेसन के ऊपर भी हम कुछ बॉक्स मॉडलिंग के ऊपर ही बात करेंगे, लेकिन पहले मैं आपको positioning के बारे में कंसेप्ट क्लियर करवाना चाहता हूं। उसके बाद वाले लेसन के अंदर फिर हम बॉक्स मॉडलिंग को कंप्लीट करेंगे। अब positioning हमारा क्या चीज़ है, जैसा कि लास्ट लेसन में आपने देखा, मैं आपको फिर दिखाया दिखाता चलूं कि हमने यहाँ पर इसको नेगेटिव वैल्यू दी, तो जैसे ही हमारा पैराग्राफ इंक्रीज किया अपनी लिमिट से, तो ये अप एंड डाउन मूव होना शुरू हो चुका है। तो ये मेरे पास कोई चीज़ का परफेक्ट सोल्यूशन नहीं है। मैं ये चाहता हूँ जो मेरे पास जो राइट हैंड, ये जो मेरे पास एरिया है जो मैंने अपने एड्स के लिए क्रिएट किया था, इसको हमेशा इधर रहना चाहिए टॉप पे, और हमेशा राइट पे रहना चाहिए। तो इसके लिए अब जो चीज़ हमने यूज करनी है वो हमारे पास क्या है, पोजीशंस है। पोजीशंस आपके पास एक ऐसा C S S के अंदर प्रॉपर्टी है जिसके थ्रू आप किसी भी इमेज, टेक्स्ट, डिव, कोई भी जो आपका ऑब्जेक्ट है उसको किसी भी जगह पर आप ब्लॉक कर सकते हो, रोक सकते हो अपनी इस स्क्रीन एरिया में। Let's say आप ये चाहते हो आपके पास कोई लोगो है वो हमेशा आपके पास इधर कॉर्नर पे रहे, लेफ्ट पे रहे, जैसे आपका स्क्रीन ऊपर नीचे हो लेकिन उसके अंदर फर्क कोई ना हो, तो वो भी हम कर सकते हैं। आप चाहते हो हमेशा आपके पास मिडिल पे कोई चीज रहे, तो जिधर आप उसको positioning असाइन करेंगे उधर होगी। अब positioning के बारे में डिटेल से देखते हैं हम लोग, अपनी हम स्लाइड देख लेते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, हमारे पास जो अभी है क्या है वो positioning के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ, सेटिंग्स के बारे में। हमारे पास जो positioning होती है इसको हम अपने H T M L elements के थ्रू कहीं भी पुट कर सकते हैं जहां पर हम इसको लोकेशन चाहेंगे देना। ठीक है, अब ये हमारी मर्जी होती है कि हम उसको किस जगह पर हम उसको लाना चाह रहे हैं। अब इसके अंदर आपके पास पोजीशन में आपके पास तीन टाइप्स आती हैं। सबसे पहले आपके पास टाइप्स होती है relative position. अब इसमें क्या होता है, relative में क्या होता है, आप इसको relative position देके फिर आप इसको एक्स और वाई, यानी कि आप इसको ऑफसेट्स की वैल्यू देते हो, जिसमें आपके पास जो आपके पास वैल्यू होती है वो आपके पास मूव लेफ्ट होती है। अगर आप इसको लेफ्ट मूव करना चाह रहे हो फिर आपको इसको यूज करोगे नेगेटिव वैल्यू के साथ, तो ये आपके पास लेफ्ट साइड पे मूव हो जाएगी। इस तरह से अगर आप इसको राइट साइड पे मूव करना चाह रहे हो फिर आप इसको पॉजिटिव वैल्यू के साथ लेफ्ट के थ्रू पोस्ट करें, मूव करेंगे। यानी कि आपके पास में जो वैल्यू है वो मेन आपके पास दो है, आपके पास लेफ्ट है और आपके पास टॉप है। फिर आपके पास टॉप आ जाती है, इसको आप ऊपर की तरफ मूव करना चाह रहे हो तो फिर आपको इसको नेगेटिव वैल्यू आप दे देंगे टॉप के लिए। इस तरह से फिर आपको डाउन की तरफ मूव करना चाह रहे हैं तो आप इसको फिर पॉजिटिव वैल्यू दे देंगे टॉप डाउन के लिए। ठीक है, तो इस तरह से आप इस वैल्यूज को आप आगे की तरफ लेकर जाएंगे। और जैसे मैंने आपको बताया था हमारे पास positioning में तीन ऑप्शंस होती है मेन। एक हमारे पास relative होती है, दूसरी हमारे पास absolute होती है और तीसरी हमारे पास fixed positions होती है। अब ये तमाम पोजीशंस कैसे काम करती हैं, हम इनको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप्स हर एक लेसन के अंदर जाकर अलहदा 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 से समझेंगे। उसके बाद फिर हम आगे की तरफ निकलते हैं। तो मैं क्लोज कर देता हूं इन सब चीजों को। मैं अपनी एक्सरसाइज फाइल में जाऊंगा यहाँ पे, और हमारा जो लेसन है लेसन नंबर थर्टी वन है आज का। इसके ऊपर आप डबल क्लिक कर डालें। मैंने यहाँ पर ऑलरेडी अपने पास एक स्टाइल क्रिएट किया हुआ है। बेसिकली ये जो है मेरे पास, ये मेरे पास एक मेन बॉक्स है, इसको मैंने कंटेनर का नाम दे दिया। ये मेरा मेन कंटेनर है और इसके अंदर मैंने तीन क्लासेस बना दिए हैं, वन, टू और थ्री क्लासेस हैं मेरे पास। मैं इसके बैकएंड पे चलता हूँ, राइट क्लिक किया, edit with notepad plus plus में मैंने क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, मैं यहाँ पर आ जाता हूँ और हर एक के लिए देखिए मैंने एक अलग से क्लास बनाई है। वन के लिए अलग से क्लास है, टू के लिए अलग से क्लास है, थ्री के लिए अलग से क्लास है। और मेरे ये कंटेनर है, बिल्कुल देखिए लास्ट में मेरे पास ये आ रहे हैं। ठीक है जी, मेरे पास ये मेरा मेन कंटेनर है जो मैंने जिसके अंदर ये मेरा रहा, ये मेरा वो मेन कंटेनर है। ठीक है, और इसके अंदर तीन ऑब्जेक्ट्स हैं, class one, class two, class three. मैंने कहा this is class one, this is class two, this is class three. और यही आपके पास नजर आ रहा है, this is class one, two and three. और तीनों को मैंने डिफरेंट कलर दे दिया है। और आप अगर आप ऊपर चले जाएं तो यहाँ पर देखें आपके पास रेड कलर है, ब्लू कलर है और आपके पास ग्रीन कलर है। ठीक है, कंटेनर आपका ये रहा। कंटेनर का जो बैकग्राउंड है वो सिल्वर है, इसकी जो मैंने विड्थ दे दी है वो सेवन हंड्रेड दे दी है और बाकी तमाम को मैंने मुख्तलिफ बैकग्राउंड्स और width two hundred, two hundred and one fifty, two hundred and one fifty की मैंने हाइट दे दी है। तो ये मेरे पास वो ऑब्जेक्ट आ चुके हैं। अब मैं इसके ऊपर ग्रीन के ऊपर अपनी पोजीशन अप्लाई करने जा रहा हूं। वो पोजीशन क्या है मेरी, relative है। ठीक है, तो आप इधर आ जाएं, यहाँ पे वन के ऊपर आ जाएं, मैं इसे एंटर कर देता हूं। मैंने टाइप किया position position relative. ठीक है जी, मैंने इसको position relative दे दिया। अब देखते हैं क्या होता है। मैंने इसको सेव किया, सेव करने के बाद मैं यहां पर आ जाता हूं, रिफ्रेश करता हूं। वाह, देखिए मेरे पास कोई भी चेंजिंग यहां पर रुनुमा नहीं हुई। ऐसा क्यों? क्योंकि मैंने आपको पहले कहा था जब आप पोजीशंस वगैरह देते हो तो फिर आपके पास ये लेफ्ट और टॉप्स की वैल्यूज के साथ निकलते हैं आगे की तरफ। ठीक है, अब इसके लिए आप क्या करना होगा, आप यहां पर आ जाएंगे, इसको मैं एंटर कर देता हूं और इसको मैं वैल्यू देता हूं लेफ्ट। लेफ्ट से मैं इसको आगे की तरफ कुछ लाना चाह रहा हूं, कितना, ट्वेंटी पिक्सल्स लाना चाह रहा हूं, बल्कि इसको टेन पिक्सल्स आगे लाना चाह रहा हूं। ठीक है, पी एक्स, और इस तरह से मैं इसको टॉप से भी टेन पिक्सल्स ही आगे लाना चाह रहा हूँ। कंट्रोल एस कर दें। अब आप इधर आ जाएं, देखिए आपके पास ये ऑब्जेक्ट है। मैंने इसको इधर से एरिया से भी टेन आगे की तरफ लाया, इससे इधर से भी आगे की तरफ लाया। जैसे भी रिफ्रेश कर देता हूँ, देखिएगा ऊपर से नीचे और इधर से इधर होगा। मैंने रिफ्रेश किया तो देखा ऊपर से नीचे टेन, यानी कि आपके पास देखिए ये फासला कम हुआ, तो इसने टेन पिक्सल इसको आगे की तरफ मूव किया। और इसी तरह से फिर आपके पास लेफ्ट से आपके पास इसने इस तरफ इसको मूव करके इसने आपको दे दिया है। अब मैं अगर इसको यहां पे जाके माइनस कर देता हूं तो फिर क्या होता है, देखिए मैंने इसको माइनस दे दिया, कंट्रोल एस कर दें और यहां पर आ जाए। जैसे इसे रिफ्रेश कर दूंगा तो देखिए अब इसने माइनस इसको किया है, आपके पास ये जो एरिया था इसे माइनस किया है। और यहां पर आप इसको राइट भी टाइप कर सकते हैं, ये नहीं कि आप राइट नहीं टाइप कर सकते। देखिए मैंने इसको राइट साइड भी दे दिया, सिंपल। आप इधर आ जाएं और रिफ्रेश कर दें तो देखें आपके पास इधर राइट भी रहा, ठीक है। इसी तरह से आप इसको कुछ मजीद वैल्यू हम लोग को से दे देते हैं। मजीद वैल्यू में से देता हूँ, तकरीबन मैं इसे कुछ आगे की तरफ और लाना चाह रहा हूँ। अब वो वैल्यू मैं अपने पास टाइप कर देता हूँ, किधर गया, ये रहा, ठीक है। मैं इसे मजीद कुछ वैल्यू दे देता हूँ। मैं इसे ये कहता हूँ मेरे पास ये जो लेफ्ट पोजीशन है इसकी, इसको हम आगे की तरफ ले जाते हैं। लेफ्ट पोजीशन में इसको मैं मूव कर देता हूँ, तकरीबन दो सौ पिक्सल्स की तरफ में से ले लेकर चला जाता हूँ, ठीक है। और जो टॉप से है इसको मैं अगेन यहाँ पे नियर अबाउट तीन सौ पे लेकर चला जाता हूँ। कंट्रोल एस मैंने कर दिया, आप इधर आ जाएं यहाँ पे, और जैसे मैं इसे रिफ्रेश कर दूंगा तो देखें ये मेरे पास रहा। मेरे पास यहाँ से आगे दो सौ मूव हुआ क्योंकि मेरे पास ये दो सौ का बॉक्स है, देखा, और तीन सौ फिर मूव हुआ मेरे पास। तो देखें ये आपके पास टू का लेफ्ट मूव हुआ, आपके पास ईच बॉक्स कितना है, टू का है, तो इसलिए ये बिल्कुल इसके साथ अटैच हो चुका है, ठीक है। तो मैं अब इसकी दोबारा से डायमेंशन चेंज करता हूँ, मैंने इसको फोर दे दिया और यहाँ मैं इसको वन दे देता हूँ। वापस इधर आ जाएं और रिफ्रेश कर दें तो ये देखें अब आपके पास ये जो है, आपके पास ऊपर से नीचे जो मूव हुआ है टॉप से, वो आपके पास सौ हुआ है। और आपके पास जो लेफ्ट साइड पे ये मूव हुआ है, जो लेफ्ट साइड पे ये मूव हुआ है, ये ऊपर से नीचे आपके पास ये चार सौ मूव हो चुका है, ठीक है। इस तरह से मैं अगेन इसकी वैल्यू कम कर देता हूं, यहाँ पे टॉप की मैं इसको पचास दे देता हूं, मैंने इसको पचास वैल्यू दे दी है। तो देखें आप इसको मर्जी से जिस तरफ चाहें स्क्रीन पे दाएं बाएं आप इसे मूव करवा सकते हैं। लेकिन अगर मैं इस टेक्स्ट की यहाँ पे वैल्यू इंक्रीज कर देता हूं, जैसे मेरे पास हाइट है, इसको यहाँ पर मैं अगर चार सौ दे देता हूं तो आप इसको नोटिस कीजिएगा आपके पास क्या चेंजिंग होती है। तो मैंने इसको थ्री फिफ्टी दे दिया। अब वापस इधर आ जाए और जैसे ही मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ, यहाँ पे नोट कीजिएगा यहाँ पे आपके पास क्या हो रहा है। जैसे ही मैंने इसको रिफ्रेश किया तो ये देखें साथ में ये एरिया भी मेरे पास मूव हो चुका है। अब इसका प्रॉब्लम क्या है, ये तो आपके पास एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो चुका है। मीन कि जब हम लोग प्रैक्टिकली किसी वेबसाइट्स के ऊपर काम कर रहे होंगे इसमें फिर वही प्रॉब्लम आ जाती है जो कि हमारे बॉक्स और एरिया पे हुई। जैसे आपका ये एरिया बढ़ा साथ में गड़बड़ पैदा हो चुकी है। मीन्स अगर साथ वाले कंटेंट्स आपके पास दाएं बाएं मूव करेंगे तो आपके लिए यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। एनी how ये हमारी ऑप्शंस थी, इसी के ऊपर इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन में बातचीत करेंगे। नेक्स्ट लेसन में हम लोग देखेंगे हमारे पास एब्सोल्यूट ऑप्शन क्या करती है पोजीशंस के अंदर। याद रखिएगा एब्सोल्यूट और relative जो है ये बिल्कुल साथ साथ निकलती हैं आगे। तो मैंने अभी जस्ट आपको एक कंसेप्ट दिया relative position का, आपके पास दाएं से बाएं ये मूव होती है, ऊपर से नीचे आप उसको ऑफसेट डिफाइन करते हो और जैसे आप इसकी वैल्यूज पे आप इजाफा करेंगे, हाइट विड्थ पे इजाफा करेंगे तो आपके पास देखें यहाँ पर कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाएंगे। एनी how ये तो था बताना, ये ये लाजमी थी चीज थी मैंने आपको इस लेसन के अंदर बताना, तो मैंने आपको बता दी। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन में फिर मिलते हैं। इस लेसन में फिर पोजीशन के ऊपर ही बात करेंगे, लेकिन पोजीशन से के अंदर कौन सा हम टॉपिक चूज करेंगे। जैसे मैंने आपको पहले बताया था पोजीशन के अंदर हमारे पास तीन कैटेगरीज होती हैं। एक हमारे पास relative होता है, एक हमारे पास absolute होता है और एक हमारे पास fixed होती है। अब रिलेटेड तो मैंने आपको बताया था, शायद आपको उसकी हल्की फुल्की समझ आई होगी लेसन्स की, लेकिन जैसे जैसे हम आगे जाएंगे इसकी तीनों प्रॉपर्टीज को देखेंगे फिर आपको पता चल जाएगा रिलेटेड किस लिए यूज किया जाता है, absolute किस लिए यूज किया जाता है और fixed किस लिए यूज किया जाता है। तो इस लेसन के अंदर हम एब्सोल्यूट्स के ऑप्शन को देखते हैं। तो आप अपनी डीवीडीज के अंदर चले जाएं जहां पे आपके पास एक्सरसाइज फाइल मौजूद है C S S X P academy files पे आपने क्लिक किया और लेसन नंबर हमारा है थर्टी टू, इसको आप डबल क्लिक कर डालें। मैंने डबल क्लिक किया तो मेरे पास सिंपली वही पेज ओपन हो गया था जो मैंने अपना उसके लिए यूज किया था relative positions के लिए। ठीक है, आपके पास relative position का भी पेज मैं ओपन कर देता हूं। ये दूसरा पेज है जिसमें हमने एंड में जाकर हमने कुछ वैल्यू दी थी, जिसमें मैंने इस अपने बॉक्स की क्लास वन की लेंथ और विड्थ को जब मैंने इसको वैल्यू दी तो मेरे पास यहाँ पर भी इफेक्ट पड़ गया था, आपने देखा होगा लास्ट लेसन में। अब देखते हैं कि हमारे पास absolute प्रॉपर्टी क्या करती है। तो इसके ऊपर राइट क्लिक करें, edit with notepad plus plus के ऊपर आप क्लिक कर डालें और मेरे पास ये जो है यहाँ पे मैं आपको ये बताता चलूं, ये जो मेरा absolute है बेसिकली इसको जो मेरे पास ऑप्शन आ रही है वो यहाँ पर आ रही है। देखें अगर आप यहाँ पे चले जाएं, ये आपके पास मेन कंटेनर है जो मैंने क्लास बना दी है, इसके अंदर मेरे पास ये तीनों आपके पास नजर आ रहे हैं, यानी class one, class two, class three. और क्लास वन के अंदर अगर आप कोई चेंजिंग करना चाहते हैं, CSS की बात कर रहा हूं, तो आपको जाना होता है यहाँ पे क्लास वन के अंदर आना होता है। तो क्लास वन के अंदर मैं एक टाइप कर देता हूं पोजीशन कोई मैंने इसको पोजीशन देना चाहता हूँ, एब्सोल्यूट की देना चाहता हूँ, ठीक है। पोजीशन में आ गया, मैंने इसको एब्सोल्यूट की पोजीशन दे दी है। कंट्रोल एस कर देता हूँ, अगेन इधर आ जाए, आपके पास class one, class two, class three है। जैसे मैं इसे रिफ्रेश कर देता हूँ, इसको मैंने रिफ्रेश किया तो देखिए आपके पास यहाँ पर कुछ चेंजिंग हो गई है। अब वो चेंजिंग क्या हुई है, आपके पास सेम क्लास इधर ऊपर नीचे आ गई। बेसिकली यहाँ पे अगर मैं इसकी पैडिंग जो है, टॉप मार्जिन जो है वो मैं इसको ट्वेंटी कर दूं तो फिर देखिएगा, हाँ अब मेरे पास वैल्यू ठीक है। अब आप इसे रिफ्रेश कर दें तो देखें ये इसके बिल्कुल पीछे छुप चुका है। अब क्लास वन आपके पास ये है, क्लास टू गायब हो गई है। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए रहा कि एब्सोल्यूट जो है उसने इधर ही आपको इफेक्ट डाल के दे दिया है। लेकिन अगर मैं इसके साथ यहाँ पे इसके ऑफसेट्स डिफाइन कर देता हूँ, यानी कि लेफ्ट साइड ऑफसेट्स मेरे पास कितना होगा, मैं इसे कहता हूँ मेरे पास लेफ्ट साइड ऑफसेट है वो कितना है, ट्वेंटी पिक्सल्स का है, थर्टी पिक्सल्स का है, ठीक है। और फिर आपसे दे देता हूँ टॉप पे कितना है, ये टॉप पे भी आपके पास कितना रहा, ये आपके पास तीस का ही है, ठीक है। तो ये मैंने इसके साथ ऑफसेट्स डिफाइन कर देने होते हैं। अब मुझे क्लियर होगा एब्सोल्यूट ने किया क्या है। जैसे इसको मैं रिफ्रेश कर देता हूं तो देखें आपके पास क्लास वन गायब है, यहां पर मौजूद नहीं है, लेकिन ऊपर चले जाएं, जैसे मैं इधर ऊपर जाता हूं तो मेरे पास एब्सोल्यूट यहां पर आ जाता है। बेसिकली इसने क्या किया, इसने मेरे पास तीन पिक्सल इस तरफ से और तीन ही ऊपर से नीचे, तीस ऊपर से नीचे इसने मुझको ला के दे दिया। अब अगर मैं इस मार्जिन को खत्म कर दूं, यहाँ पे टॉप वाले मार्जिन को, आप देखिएगा रिफ्रेश कर दें तो अब आपके पास इक्वली नजर आ रहा है। तीस इस तरफ से इसने आगे लाया, तीस ऊपर से नीचे लाया। तो एब्सोल्यूट कर रहा क्या है बेसिकली, एब्सोल्यूट जो है वो आपके मेन बॉडी एरिया जो है, एच टी एम एल का जो टैग एरिया है, H T M L document area है, उसके अंदर पोजीशनिंग आपको दे रहा है। मेरी बात समझ रहे हैं ना? मतलब पेज आपका इधर से स्टार्ट हो रहा है, इस कॉर्नर से और नीचे तक आ रहा है। इसके अंदर क्या आपको डायमेंशन इसे डिफाइन करनी होगी। मैंने पहले बता दिया था आपको positioning क्या करती है। एक खास एरिया पे आप अगर अपने आप को जाकर स्टे कराना चाह रहे हो, रुकना चाह रहे हो, अपने ऑब्जेक्ट को लाना चाह रहे हो, उस जगह तक पहुंचने के लिए आपको एब्सोल्यूट्स, आपको positioning का यूज करना पड़ता है। मैं इसको कुछ और आगे की तरफ positioning दे देता हूं। मैं इसे, मैं फर्ज करें इसको मैं इस एरिया पे और थोड़ा सा ऊपर लाना चाह रहा हूँ इस एरिया पे, ठीक है, यानी कि एज ए लोगो आप इसे कंसिडर कर लें अभी। तो इसे मैं यहाँ पर वैल्यू देता हूँ तीस की दे देता हूँ, कंट्रोल एस किया, अब इधर आ जाए और रिफ्रेश कर दें तो देखिए इसने इसको इधर लाया। अब मैं इसको ऊपर की तरफ लेके जाना चाह रहा हूँ, आप अगेन इधर आ जाएं और ऊपर वाला आ, कम कर दें मार्जिन, मैंने टेन का दे दिया है। इधर आ जाएं और रिफ्रेश कर दें तो देखें मेरे पास ऊपर की तरफ एडजस्टमेंट हो रहा है, ठीक है। अब डेफिनेटली मेरी जो पिक्चर है ये बड़ी है, अगर मैं इसकी हाइट को छोटा कर दूं यहाँ से तो I think कि जिस जगह पर मैं मौजूद हूँ यहाँ पे मेरे पास की परफेक्ट सेटिंग बन रही है। इधर आ जाए और रिफ्रेश कर देता हूँ मैं इसे, तो देखें ये मेरे पास रहा इस तरह से। इस मरतबा मैं फिर लेफ्ट से कुछ और आगे की तरफ मूव करना चाह रहा हूँ, मैं इसे हंड्रेड पे लाना चाह रहा हूँ।
मैंने कंट्रोल एस किया, इधर आ जाए और रिफ्रेश कर देता हूँ। देखें तो इस तरह से आप अपने पास इस एब्सोल्यूट के अंदर रहकर अपने आप को कंट्रोल करते हो। मींस के आप इसको क्या किया हुआ है, इस एरिया से यहां से याद रखिएगा टॉप से आप इसको वैल्यू दे रहे हैं, ठीक है। अब इसी तरह ही मैंने आपको पहले भी कहा था एब्सोल्यूट को अक्सर यूज किया जाता है relative के साथ। अब हम ऐसा कर लेते हैं, हमारा जो बॉडी टैग है एच टी एम एल का जो टैग है मेरे पास, मैं अगर यहां पे positioning डाल देता हूं किस चीज की, देखते हैं relative, मैंने इसको relative डाल दिया। अब absolute जैसे मैंने आपको पहले बताया था, अगर आप इसको कोई वैल्यू नहीं देते, जैसे relative आप इसको शो नहीं करते, फिर तो ये आपकी पिक करता है किस कंटेंट को, बॉडी, ये एच टी एम एल के मेन साइज को, ठीक है। और बॉडी एरिया इसका वो होता है जो आपके सामने ये नजर आ रहा है ये। अब जैसे मैंने इसको ये वैल्यू दे दी है बॉडीज की, तो देखते हैं क्या होता है। मैंने इसको सेव किया, इधर आ जाते हैं और रिफ्रेश कर देता हूँ। अब जैसे मैंने इसको रिफ्रेश किया तो देखिए आपके पास यहाँ पर चेंजिंग हुई है इस जगह पे। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है क्योंकि हमने यहाँ पर एक एक्स्ट्रा टैग टाइप किया है। अगर इसको मैं कंट्रोल एक्स कर देता हूँ, खत्म कर देता हूँ, वापस इधर आ जाए, रिफ्रेश कर दें, तो देखिए फिर इसको इधर लेके जा रहा है। इसका मतलब क्या है? मींस के आपके पास पहले वैल्यू को यहां से आगे की तरफ लेकर आ रहा था और ऊपर से नीचे की तरफ ला रहा था, ठीक है। अब जो मैं इसे वैल्यू दे रहा हूं वो मैं अपने ये जो मेरा पैडिंग एरिया इधर से, बल्कि ऐसा कर लेता हूं, मेरे पास यहां पे मैं पैडिंग दे देता हूं अपने पास, मैं इसे मार्जिन दे देता हूं टॉप से, मैं इसे मार्जिन डिफाइन कर देता हूं टॉप से, ठीक है। और मैं इसे देता हूं तकरीबन तीस पिक्सल्स के बाद शुरू करना अपने आप को, ठीक। कंट्रोल एस कर दें, यहां पर आ गया और रिफ्रेश कर देता हूं तो देखिए तीस पिक्सल नीचे आ चुका है, ऊपर से नीचे, ठीक है। ये मेरा बॉडी एरिया, लेकिन मैंने इसको relative नहीं लगाया बॉडी के अंदर। अब आप समझ सकते हैं, तो ये जो मैंने इसको वैल्यू दे दी absolute की, मैंने इसको बताया लेफ्ट लेफ्ट साइड ऑफसेट जो है वो कितना है, हंड्रेड पिक्सल का है। टॉप साइड ऑफसेट कितना है, वो टेन पिक्सल्स का है। तो अब देखें आपके पास लेफ्ट से इधर हंड्रेड मूव किया है, ऊपर से नीचे टेन तक इसने अपने आप को मूव किया है, ठीक है। अब अगर मैं इसको लिंक दे देता हूं किसके साथ, relative के साथ। अब वो आप जहां पर भी आप टाइप कर देते हो, लेट से मैंने इसको यहां पर ही टाइप कर देता हूं, अब आपको इंशाल्लाह समझ आ जाएगी। positioning मैंने यहां पे दे दी है और मैं इसको relative दे देता हूं यहाँ पे, ठीक है। अब आप इधर आ जाएं, रिफ्रेश कर देता हूं। अब जैसे मैंने इसको रिफ्रेश किया तो देखें अब क्या हुआ, मेरे पास इस एरिया से इसने अपने आप को मूव किया हंड्रेड जो भी है व्हाटएवर, और उसके बाद ऊपर से नीचे इसने अपने आप को मूव किया जो मैंने इधर यहां पे वैल्यू दी हुई है इसके लिए। देखिए यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या है, टेन की वैल्यू है। क्लियर। अब इसका हमें फायदा क्या होता है, बेसिकली ये जो आपका रिलेटेड है ये आपको तयन करता है, आपका टारगेट बताता है कि आपने किस एरिया पे इफेक्ट डालना है एब्सोल्यूट ने, ठीक है। अब मैं ऐसा कर लेता हूं, इसको मैं लेकर चला जाता हूं अपने, ये देखिए ये जो मेरा मेन कंटेनर एरिया है क्लास मैंने जो क्रिएट की हुई है, इसके अंदर मैं इसे लेकर चला जाता हूं। अब वो मेरे पास क्लास का एरिया कौन सा है, आप इधर आ जाएं, यहाँ पे ये आपकी रही क्लास, मैं इधर आ गया हूं, मैं इधर लाकर इसको पेस्ट कर दिया, ठीक है। अब देखते हैं क्या होता है। पोजिशनिंग को अब मैंने किधर ले आया हूँ, relative positioning जो है, ये नहीं कि आप एब्सोल्यूट को ये जाकर बताएगी आपका जो ताल्लुक है अब वो इस क्लास के साथ है। आप इसे रिफ्रेश कर दें, जैसे मैंने रिफ्रेश किया तो देखिए इस क्लास के साथ वो वैल्यू निकल कर आ गई है। मीन अब वो एरिया ये जो आपके पास नजर आ रहा है ना ग्रे, इस क्लास में ये आ चुका है। अब इस क्लास में किस जगह पर आ चुका है आप इसे बता रहे हो यार इस जगह पर आ जाना, ठीक है। इस तरह से अगेन जो मैं इसकी जो मेरे पास वैल्यू थी मैंने जो इसको चेंज की थी यहाँ पे इस जगह पे मैं इसको वही डिफाइन कर देता हूँ। अगेन मेरे पास जो वैल्यू थी वो थी मेरे पास टू हंड्रेड पिक्सल्स की थी और नीचे जो मेरे पास हाइट थी वो कितनी थी, वन फिफ्टी की थी। मैंने उसको कंट्रोल एस कर दिया। आप इधर आ जाएं और यहाँ पे आप इसे रिफ्रेश कर देते हैं। अब यहाँ पे देखें डियर स्टूडेंट्स, जब हमारे पास इस जगह पर हमने किया था तो मेरे पास ये नीचे की तरफ निकल कर आ गया था। तो आया देखते हैं क्या हम अगर इधर इसकी वैल्यू बढ़ा देते हैं, मीन्स के मैं इसको ये कहता हूँ कि आप ऐसा करो लेफ्ट साइड से टू फिफ्टी पे मूव कर दो, कंट्रोल एस किया, इधर आ जाएं, एफ फाइव करें तो देखिए टू फिफ्टी पे आ गया है। अब जो आपके पास टॉप है, टॉप से थोड़ा सा और नीचे आना चाहिए, मैं इसे देता हूँ यहाँ पे तीस पे आ जाए, रिफ्रेश कर दें तो और थोड़ा सा मैं इसे नीचे ले आता हूँ, तीस के बाद मैं इसे तकरीबन पचास पे ले जाता हूँ, ठीक है। इधर आ जाएं और रिफ्रेश कर दें, देखें इसका इक्वल हो चुका है यहाँ पे। वापस इधर आ जाए, आपके पास मैं इसकी सेटिंग कर देता हूँ ये, और यहाँ पे आपके पास टॉप मार्जिन इसका जो था वो कितना था, पचास का था, सॉरी बीस का था, तो मैं इसे टॉप मार्जिन यहाँ पे दे देता हूँ। और ये चलें साइड ख़त्म कर दी मैंने। अब देखते हैं मेरे पास क्या इफेक्ट आ रहा है। मैंने इसको रिफ्रेश किया तो देखें बिल्कुल मेरे पास इधर ये परफेक्ट आ रहा है। अब हम यहाँ पर आके इस इस एरिया पर आके इसको मैं सेटिंग इसकी बना देता हूँ। मैं इसे कहता हूँ अब आप ऐसा करना, इसकी जो विड्थ है वो आप इसे दे दो नियर अबाउट, हम देखते हैं हमारे पास ऊपर क्या सेवन हंड्रेड है, सेवन हंड्रेड में से हम टू हंड्रेड यूज करें, मैं इसे फाइव हंड्रेड डिफाइन कर, मैं इसे फोर फिफ्टी डिफाइन कर देता हूँ। फोर फिफ्टी डिफाइन कर दी है और नीचे की तरफ जो मेरे पास वैल्यू आ रही है इसे मैं तकरीबन फोर हंड्रेड डिफाइन कर देता हूँ। अब आप इधर आ जाएं और इसे रिफ्रेश कर दें यहाँ पे। तो जैसे आप रिफ्रेश किया देखें आपके पास ये इस कंटेनर के अंदर एरिया आपके पास एडजस्टमेंट होकर आ रहा है, ठीक है। इस तरह से मैं इसको यहाँ पे थ्री हंड्रेड की वैल्यू दे देता हूँ, रिफ्रेश कर देता हूँ, तो देखें मेरे पास अब ये आएगा, इसके अंदर अब कोई भी प्रॉब्लम्स वगैरह क्रिएट नहीं होगी। तो एब्सोल्यूट क्या करता है, एब्सोल्यूट को आप relative के साथ रह के, यानी कि relative position के साथ रह के आप इसको किसी जगह पर भी एडजस्टमेंट करना चाहें आप इसको एडजस्टमेंट कर सकते हैं। अगर ऐसा नहीं करना चाहते आप, अगर इसको सिंपल एब्सोल्यूट आप टाइप कर देते हो, उसके साथ आपने relative relative position को यूज नहीं किया हुआ, तो फिर तो वो आपके पास क्या करेगा, एच टी एम एल का मेन एरिया जो आपके पास पेज स्टार्ट होता है इधर इस कॉर्नर से लेकर एंड तक नीचे तक जिधर आप सुआन जाते हो वहां तक ये अपना एक्शन अप्लाई करेगा। अगर आप इसको बॉडी एरिया, जैसे मेरे पास ये बॉडी एरिया होता है जिधर आपने टेक्स्ट टाइप किया होता है, तो अगर आप बॉडी एरिया के अंदर रहकर करेंगे तो बॉडी एरिया के अंदर ये काम करेगा। लेकिन अगर आप इसको relative जो है इसको किसी और जगह पर डिफाइन कर देंगे फिर ये उसके साथ अटैच होकर फिर आपको काम करके देगा। ठीक है जी स्टूडेंट्स, ये तो था हमारा relative का लेसन और absolute का। I hope कि आपको मेन कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा, जो कि हमने इससे पिछले लेसन में देखा। हमारे पास यही वैल्यूज देने पे यहाँ पे हमारे पास प्रॉपर्टी पे ये प्रॉब्लम आई थी, तो वो अब हमारे पास यहाँ पर नहीं आई है। तो इंशाल्लाह जी स्टूडेंट्स नेक्स्ट लेसन में फिर देखते हैं हमारे पास फिक्स प्रॉपर्टी क्या करती है। उस वक्त तक के लिए आप मुझे इजाजत दें। मजीद मालूमात और अपडेट के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी website W W W dot X P academy dot com. Ji students, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन, कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी मसला है तो प्लीज कॉल करें zero three four three nine zero one triple seven nine पे। ईमेल करें X P academy at the rate ymail dot com. Skype पे ज्वाइन करें, हमारा स्काइप का आईडी है एक्सपी अकेडमी। सेम हमारा फेसबुक का भी आईडी है एक्सपी अकेडमी, और फेसबुक पे जाके हमें लाइक्स करना ना भूलिएगा। अपनी दुआ में याद रखें। positioning के ऊपर ही आगे की तरफ निकलते हैं। आज के लेसन में आपको positioning में मैं fixed position का यूज बताऊंगा कि fixed positioning को कैसे यूज किया जाता है, पोजीशन को कैसे यूज किया जाता है अपने ब्राउजर के अंदर रहते हुए, वेबसाइट्स के अंदर रहते हुए। अक्सर आपने वेबसाइट्स देखी होंगी डियर स्टूडेंट्स जिनके कॉर्नर्स पे आपके पास एक लाइक्स का बटन रहता है और जितना अपने माउस को ऊपर नीचे करते जाएं, ड्रैग डाउन को यानी कि स्क्रॉल को आप बेशक नीचे लाते जाएं, तो वो आपके पास बटन इधर से गायब नहीं होता। या बाज़ वेबसाइट्स का ऐसा होता है एक छोटा सा लोगो या कोई एक न्यूज़ देना चाह रहे हैं जो वो हर एक पेज पे एक जगह पे कॉर्नर पे छोटा सा वो बनाना चाह रहे हैं, कहते हैं हमेशा ये न्यूज़ इधर पड़ी रहे, तो उसके लिए फिर क्या करते हैं, fixed positioning का यूज़ कर लेते हैं। तो इस लेसन के अंदर मैं अपने एक लोगो शो कराऊंगा कॉर्नर्स पे, किसी भी एक कॉर्नर से मेरे पास ये चार कॉर्नर्स हैं और उसको फिक्स वहां पर ही कर दूंगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं इसका लेसन, आज का लेसन। तो इसके लिए मैं अपने पास ओपन कर लेता हूं एक्सपी अकेडमी की एक्सरसाइज फाइल, जो है कि C S S file X P academy के नाम से आपकी डी वी डी के अंदर मौजूद होगी। आप डबल क्लिक कर दें इसे, और हमारे जो टॉपिक है वो क्या है, positioning फिक्स का है। आप इसको edit with notepad plus plus कर दें, और मैंने इसको ऑलरेडी ओपन भी किया हुआ है। यहाँ पर मैंने एक चेंजिंग कर दी है, जस्ट मैंने इसको इधर लोगो की फॉर्म में शो कर दिया है। मेरे पास एक लोगो बना हुआ मेरा इधर आ चुका है। ठीक है, इस लोगो को मैं इधर टॉप पे लाना चाह रहा हूँ, तो अब इसके लिए हमने क्या करना है, आप आ जाएं इसकी positioning में। ये हमारे पास देखें एक कंटेनर के अंदर मौजूद था, डिव के डिव डिव के अंदर मैंने कंटेनर बनाया, उधर ये एक मौजूद है, ये तमाम चीजें, और ये मेरे पास है कंटेनर नंबर थ्री है, यानी कि क्लास थ्री को मैं यूज करने जा रहा हूँ। तो अब क्लास थ्री के अंदर आप आ जाएं यहाँ पे, इसके लिए आप positioning दे देंगे इसे, मैंने positioning इसे दे दी है और positioning में इसे देना चाहता हूँ फिक्स, मैंने इसको फिक्स की positioning दे दी है, ठीक है। और इसके लिए फिर आपको ऑफसेट्स देना होंगे। मैं इसको कहता हूँ लेफ्ट साइड से जो है, एग्जाम्पल के तौर पे मैं इसे लेफ्ट साइड जो है वो उसे मैं देता हूँ ट्वेंटी पी एक्स, ठीक है। और टॉप साइड जो है वहां से मैं इसे दे देता हूँ near about twenty P X की पिक्सल्स की, ठीक है। आप इधर आ जाएं, इसे आप रिफ्रेश कर दें तो देखें हमारे पास वो जो थर्ड नंबर वाली क्लास इधर नहीं है। ऊपर जाएं, आपको इधर कहीं भी दिखाई नहीं दे रही है। अब इसकी प्रॉब्लम क्या है, मेरे पास कोई मिस्टेक हो चुकी है यहाँ पर। आप इधर आ जाएं और देख लेते हैं हमारे पास क्या मिस्टेक हुई है यहाँ पे। तो मिस्टेक मेरे पास ये नजर आ गई, यहाँ पे मैंने कॉलम्स निकाला, कंट्रोल एस कर दें, अगेन इधर आ जाएं और एफ फाइव कर दें। जैसे मैंने एफ फाइव प्रेस किया तो देखिए मेरे पास इस कॉर्नर पे ये शो हो रहा है, ठीक है। अब देखें जैसे आपका माउस ऊपर नीचे बेशक हो तो ये अपने आप को दाएं बाएं नहीं लेके जा रहा, नजर आया आपको। ये इसने अपने आप को इधर फिक्स कर दिया है, ये हमेशा अब इधर ही रहेगा, ठीक है स्टूडेंट्स। इस तरह से अगर मैं इसको यहाँ पे इसकी राइट डायरेक्शन ले आता हूँ, राइट साइड पे मैं इसको राइट साइड में इसको शो कर दिया, कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आके मैं इसे रिफ्रेश कर देता हूँ। देखिए अब ये मेरे पास इस तरफ को ही आ चुका है। अब आप मर्जी से इतना अपने आप को ऊपर नीचे करें, जस्ट आपने देखना होता है कि आपके पास लोगो जो है उसकी कि इतना बड़ा लोगो ना हो या इतनी बड़ी आपके पास ये ना हो जो आप इधर फिक्स करवाना चाह रहे हो, आपका पेज उससे एक्स्ट्रा डिस्टर्ब हो जाए, ठीक है। इसके अलावा आप आ जाएं यहाँ पे ही, आप इसको मार्जिन को ख़त्म कर देता हूँ, आप जो इसको पोजीशन देना चाहेंगे रिफ्रेश कर दें तो देखें positioning पे आप जिस तरह की देना चाहोगे वो positioning इसे मिल जाएगी। मिसाल के तौर पर इसे कहता हूँ टॉप से जो है वो मेरे पास जस्ट वन पिक्सल पे रहे, ठीक है, मीन वन पे। इधर आ जाए, रिफ्रेश कर दें तो देखें टॉप पे बिल्कुल ये वन पे है। इस तरह से आप कहते हो इस तरफ भी मजीद जो है राइट पे आपके पास ये टू पे आ जाए तो आप इसको टू का दे दिए, एफ फाइव कर दे तो देखें अभी आपके पास बिल्कुल इस कॉर्नर पे अपने आप को एडजस्टमेंट कर चुका है। तो ये आपके पास फिक्स positioning है। अब इसके अंदर आपके पास आपके लाइक्स बटन्स भी हो सकते हैं, आपका कोई लिंक्स भी हो सकते हैं। अगर आपको इसको मजीद कोई आपने मालूमात देनी है, छोटी सी न्यूज़ वगैरह है, वो तमाम आपके पास इधर हो सकती है इस जगह पे, ठीक है जी स्टूडेंट्स। ये था हमारा लेसन फिक्स positioning के बारे में, और इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन के अंदर हम उसी अपने रिमेनिंग पार्ट्स को जो हम अपना बॉक्स मॉडलिंग कर रहे थे वहां पे positioning का जहां पर यूज आया था उसी को यूज करते हुए उस लेसन को भी हम कंप्लीट करेंगे positioning को यूज करते हुए। तो उस वक्त तक के लिए मुझे इजाजत दें। मजीद मालूमात और अपडेट के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी website W W W dot X P academy dot com. अपनी दुआ में मुझे याद रखिएगा। नेक्स्ट लेसन तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।